क्या गजब रोल बदलता है। वहाँ ये शर्त थी कि राजनीति से जुड़े कोई सवाल नहीं पूछे जाएँगे और यहाँ पूरी शर्त यह है कि राजनीति से जुड़े ही सवाल पूछे जाएँगे। बहुत बहुत शुक्रिया सर, थैंक यू। पहले तो मैं आपको बधाई देना चाहता हूँ, कूनो नेशनल पार्क से आ रही है और चार बच्चे सयाना ने दे दिए हैं। तो पहले तो आपका ट्वीट देखा मैंने और आपने कहा कि अमृतकाल में ये जो वन और पर्यावरण और उसके संरक्षण का जो ये समाचार आया है वो बहुत ही अद्भुत है और चार बच्चे हुए हैं। तो बहुत बहुत पहले तो बधाई सर आपको इस बात के लिए। लेकिन एक बात, एक खबर और आई कि साशा जो थी वो उसको बचा नहीं पाए, जो चार नाम्बिया से पहले आए थे चीता, उसमें साशा को नहीं बचा पाए। तो सब ठीक रहेगा। वह जो थी वो साशा की जो किडनी फेलियर की प्रॉब्लम थी वो और कहीं नहीं, ऐसा नहीं है, इसको इंश्योर कर रहे हैं।
ये जो प्रोजेक्ट चीता है
जी,
ये अपने आप में दुनिया में पहली बार वाइल्ड एनिमल को एक महाद्वीप से दूसरे महाद्वीप में ट्रांसलोकेट किया गया है। हम सबको पता है कि biodiversity conservation, wild life conservation और प्रोटेक्शन दुनिया में इसकी बहुत डिमांड है। और इस पूरी तरक्की के दौर में अगर इकोलॉजिकल रॉन्ग होता है तो उसको इकोलॉजिकल हार्मनी के द्वारा कैसे स्थापित किया जा सकता है, और इसके लिए प्रधानमंत्री जी ने इस प्रोजेक्ट चीता को, जो एक लंबे समय से 70 साल पहले हमारे देश से चीता एक्सटिंक्ट हुए थे, उसको वापस से एस्टेब्लिश करने के लिए इस प्रोजेक्ट को किया है। ये किसी को भी धरती पे अधिकार नहीं है कि किसी भी प्रजाति को पूरी तरीके से अपने यहाँ विलुप्त होने दिया जाए। तो इकोलॉजिकल हार्मनी के लिए किया था और इसलिए सबसे पहले लगता था कि अगर हम चीतों को, वाइल्ड चीतों को, मतलब जू वगैरह में तो चीते लोग लेकर के आते हैं, लेकिन वाइल्ड चीते में मतलब उनका नेचर के साथ वहाँ पर एडजस्टमेंट होना चाहिए।
जी हाँ, वो तो था, वो एक हाँ वो चाहिए।
और ये अच्छा, अच्छी बात है कि 70 साल पहले जो प्रजाति एक्सटिंक्ट हुई थी, वापस से उनकी जनरेशन अब वाइल्ड में वापस से आई है। तो जो इसमें साइंटिस्ट लग रहे थे, हमारे फॉरेस्ट डिवीज़न के ऑफिसर लग रहे थे, और मैं कूनो में जब जाता भी हूँ तो 3-4 हमारी साइंटिस्ट यंग दिल्ली से, जिन्होंने बॉटनी में एमएससी किया, जूलॉजी में किया, वो उन्होंने अपना एक तरीके से कूनो को घर बना लिया। सुबह शाम ये लोग मॉनिटरिंग करना, जाना, चेक करना, उन्होंने बहुत मेहनत करी। और इसलिए हमारे साइंटिस्ट, हमारे फॉरेस्ट विभाग के अधिकारी और विशेष रूप से इस प्रोग्राम को करने के लिए जो सपोर्ट और विजन माननीय प्रधानमंत्री जी ने दिया, वो सब बधाई के पात्र हैं।
सच है ये 1952 के बाद चीता एक्सटिंक्ट हो गया, नहीं दिखा। लेकिन एक सवाल ये था कि अभी कुछ दिन पहले सोशल मीडिया में एक स्टोरी बड़ी बड़ी पॉपुलर हुई और वो सारस को लेकर थी। तो एक तरफ तो आप इतने गंभीर हैं और दूसरी तरफ वो जो सारस है वो इसलिए, और वो आरिफ का, आरिफ थे किसान हैं अमेठी के, उत्तर प्रदेश के, उनके यहाँ कोई, उन्होंने कोई घायल सारस देखा, उसका इलाज कर दिया, सारस में और आरिफ में दोस्ती हो गई। उसके बाद वाइल्ड लाइफ वाले आए और आरिफ को उन्होंने बुक कर दिया, आ, कहा कि ये तो वाइल्ड लाइफ का जो ये कानून, इसका उल्लंघन किया। अब सारस जू में चला गया। तो लोगों ने कहा कि आरिफ और सारस को मिलाने के लिए क्या भूपेंद्र जी उतने ही सीरियस हैं?
नहीं, कुल मिलाकर के जो एंडेंजर्ड स्पीशीज़ हैं उनकी अगर हम केयर भी करते हैं तो सूचना देनी चाहिए, क्योंकि देखिए हम कॉन्शियस होकर के कोई भी काम कर रहे हैं तो उसमें कोई बुराई नहीं है, लेकिन अगर सूचना अगर आप देते हैं, क्योंकि धरती पे जितने भी एंडेंजर्ड स्पीशीज़ हैं उनको बचाना ये सब हम लोगों की जिम्मेदारी है।
जी, बुराई नहीं है।
अब आगे क्या होता है तो आप और मैं मिलके तय कर लेंगे।
<laughs> तो मतलब उसमें ये कोई बात नहीं थी कि वो आ, आ, कोई समाजवादी पार्टी का उसमें वो अखिलेश जी चले गए तो इसलिए ऐसा कोई बात नहीं थी, वो का, कानून के दृष्टि से आपने उसको किया।
कानून की दृष्टि से जो वहाँ के लोकल कानून में जो भी विषय आया है वहाँ पे किया है।
जी बिल्कुल। हाथी को लेकर एक सवाल और था और उन्होंने कहा कि क्या जिस तरह से हाथी को लेकर अभी भी इकतालीस हाथी उन्होंने जो आंकड़े दिए हैं कि 2018 से 2022 के बीच में 41 हाथी मारे गए, 25 को जहर दिया गया। हाँ, ये भी बात सच है कि 2544 लोग भी मारे गए हाथियों के द्वारा। तो इसको लेकर क्या जैसे प्रोजेक्ट एलिफेंट है उस पर बहुत सारे लोगों ने बात की, हाथी दांत को लेकर भी क्या गंभीरता है आपकी, क्योंकि लोगों ने कहा कि हाथी दांत के जो तस्करी है और उसके व्यापार पे लेकर भारत का स्टैंड जो अगर एक बार मजबूती के साथ रहेगा तो फिर इस पर हम प्रोजेक्ट पे और हाथी पे प्रोजेक्ट को लेकर बहुत कंसर्न और सीरियसनेस नजर आएगी।
देखिए, जो हमारे वाइल्ड लाइफ की में इस समय जो सबसे बड़ा वाइल्ड लाइफ क्राइम है वो पोचिंग एक बड़ी समस्या है।
जी राइट।
और कुछ मिथ के कारण, कुछ लग्जरी के कारण, कुछ बाकी चीज़ों के कारण ये जानवरों के का जो अवैध शिकार है ये बहुत ज़्यादा चलता है।
जी।
हम इस पर सख्ती से पालन करते हैं। जहाँ तक प्रोजेक्ट एलिफेंट का सवाल है, इस साल हमारे प्रोजेक्ट एलिफेंट को 30 साल पूरे होने जा रहे हैं और इस साल हम लोगों ने 33 एलिफेंट रिजर्व भी डिक्लेयर किए हैं, मतलब 33 पूरे हो गए हैं।
हाँ जी। जी। राइट।
और अभी 6 और 7 तारीख को माननीय राष्ट्रपति जी आसाम के काजीरंगा में जाने वाली हैं। और आपने अभी ये जो ऑस्कर से जो सम्मानित मूवी है विस्पर्स देखी है, ये हाथी के साथ एक किस प्रकार का आत्मिक लगाव भी मनुष्य का होता है।
विस्पर्स, हाँ हाँ हाँ, हाँ, संबंध है जी।
हम उसका रेस्क्यू सेंटर भी हमारे तमिलनाडु में मधुमलाई में जो सेंटर है वहाँ पे चलता है। लेकिन जानवरों की अपनी एक प्रवृत्ति चलने की होती है और हाथी अपने कॉरिडोर्स में चलते हैं, रास्ता बनाते हैं।
जी।
अब उस रास्ते के पास जो गांव है, जो जगह है, कई बार उस जगह उनका एक रौद्र रूप भी देखने को मिलता है। तो मैन एनिमल कॉन्फ्लिक्ट के लिए हम कई तरह की गाइडलाइन इशू करते हैं। इसी साल हमारे देश में प्रोजेक्ट टाइगर के भी 50 ईयर पूरे हो रहे हैं।
राइट।
हम उसका भी एस्टिमेशन करते हैं और 9 तारीख को स्वयं प्रधानमंत्री जी 50 ईयर ऑफ टाइगर कंजर्वेशन के लिए जो हमारा कर्नाटक में बांदीपुर है, तो बांदीपुर, मधुमलाई, वायनाड, ये हमारा एक सबसे बड़ा टाइगर स्पेस रेंज है, उधर वो जाने वाले हैं।
जी। जी। स्पेस है
हम पूरे तरीके से अपने project tiger, project lion, project elephant, project dolphin को लेकर के और अब चीता को लेकर के काम कर रहे हैं। बाकी एंडेंजर्ड स्पीशीज़ को लेकर भी काम कर रहे हैं। देश में 53 टाइगर रिजर्व भी हुए हैं और ये पूरा हमारा इकोलॉजिकल बैलेंस को बनाते हैं। मतलब अभी हम लोगों ने एटलस भी निकाली थी कि हमारे 53 टाइगर रिजर्व से साउथ में जितनी भी हमारी नदियां हैं, वाटर बॉडीज़ हैं, वो भी वहीं से ही निकलती हैं। तो नेचर के साथ जब हम बैलेंस बना के निकलते हैं तो पानी, बायोडाइवर्सिटी और बहुत सारी चीज़ें हमको स्वतः प्राप्त होती हैं।
जी सर।